आपके अवचेतन मन के विश्वास के बारे में आज मैं बात्चीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनोविकार सेख्सरोग सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ती तग्यो महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हमारा अवचेतन मन जो है सबकॉंशेस माइड बहुत ही पाउरफुल है 90% सबकॉंशेस माइड है 10% कॉंशेस माइड सबकॉंशेस माइड में जो भी विचार है और जो भी विचार के उपर वो विश्वास करता है बस वही सुष्टि में दिखाई देता है किसे ने कहा है कि whatever your mind conceives and believes, it will achieve. आपका mind जो भी कुछ भी चीजों का निर्मान करेगा, विचार करेगा, उसके पर विश्वास करेगा, वो उसको मिल जाएगा. Bible में ऐसा लिखा हुआ है कि जो भी इस पार से कहेगा, तु भट जाओ, तथा समुंदर में चले जाओ. और वो अपने दिल में शंका नहीं रखेगा, बलकि विश्वास रखेगा, कि जो वो कहता है, वो अवश्य होगा. तो जो वो कहेगा, वो अवश्य होगा. आप जो भी कहते हैं और उसके उपर आपका विश्वास है कि वो हो जाएगा, तो वो definitely हो जाएगा. मगर हमारे दिमाज में जूटे विश्वास, अंदश्रद्ध, अंदविश्वास, राएं, तथा डर, ऐसे पक्के भरे हैं, ठोस ठोस के, कि वो हमको चलाते हैं यदि हमने उसको स्फीकार करना बन कर दिया, और जो भी है, कि भई नहीं मैं है कर सकता हूँ, उसके ओपर मेरा विश्वास है, वहां से जिन्दगे में आपरेट करना शुरू कर दिया तो आपको मिलेगा, आपको जो चाहिए वो कभी नहीं मिलता, आपको जो चाहिए ही चाह यह, वो मिलता है, मगर चाहिए चाहिए वो भी नहीं मिलता, आपको जो चाहिए ही चाहिए, और वो आपको मिलेगा, इसके ओपर आपका जब विश्वास है कि वो मिलेगा ही मिलेगा, तो वो आपको मिलता है, लोगों को सफलता इसके लिए मिलती नहीं है, क्योंकि वो सफ जो विचार करते हैं उसके उपर विश्वास रखते हैं तो मिल जाता है तो सबकॉंशियस माइंड का सोचना और उसके उपर विश्वास करना यह सफलता के लिए बहुत जरूरी है तो आईये आप जो भी सोचेंगे जो भी positively सोचेंगे जो भी positivity का निर्मान करेंगे जो भी positive विचार करेंगे वो करो और मैं यह कर सकता हूँ यह मुझे संबभ है और यह करना आसान है मेरा उसके उपर विश्वा से कि होगा ही होगा तो डिफिनिटली हो जाएंगा आपको सफलता मिलेगी आपको अच्छा लगा तो जरूर शेयर करो सब्सक्राइब करो लाइक करो थेंक्यू बेरी मच्छ मलूखगा थाइक में करो तो करो जिएवा दैशा थाइक करो उरूर जाँ by मम करऊ पको जो जर सम Position?